हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हॉटस्पॉट स्टडी में। SSC GD दोस्तों 2015 की जो वैकेंसी थी, ठीक है, उसकी जो प्रोसेस हुई थी और उसका जो फाइनल रिजल्ट आपका डिक्लेयर हुआ था, डेट वाइज मैं आपको बताने वाला हूँ, एडिशनल का कब हुआ था, ठीक है, और कैसे कैसे उसकी लिंक थी पूरी मैं आपको ऑफिशियल जो उसकी लिंक है वही मैं आपको दिखाने वाला हूँ पूरी डेट वाइज, ठीक है, किस डेट को और री मेडिकल के कितने दिन बाद वो डिक्लेयर हुआ था, उससे हम क्लियर करेंगे कि 2018 का जो है कैसे आपका जो है फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है, ठीक है। हॉटस्पॉट स्टडी पे नया है तो फटाफट से हॉटस्पॉट स्टडी को सब्सक्राइब कर लें, यहाँ पर आपको न्यू वैकेंसी की अपडेट दी जाती हैं। दोस्तों जो 2015 वाली जो वैकेंसी आई थी SSC GD की, हम उसमें स्टार्टिंग से शुरुआत करेंगे कि क्या-क्या हुआ था और हम फाइनल रिजल्ट तक पहुंचेंगे, ठीक है, कि किस तारीख को डिक्लेयर हुआ था, मेल का, फीमेल का और एडिशनल कैंडिडेट का एक्यूरेट तरीके से इसको समझेंगे, ठीक है। ये जो लिंक है ये राइटअप की है और ये जो है फाइनल रिजल्ट की लिंक है, ठीक है। यहाँ पर हम देखते हैं दोस्तों, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 14 मार्च 2016 constable GD CAPF Assam Rifles exam 2015 list for male candidates qualified for medical examination against vacancy reserved for NIA and SSF। जो मेडिकल के लिए क्वालिफाई हुए थे कैंडिडेट एसएसएफ और एनआईए के लिए, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे मेल कैंडिडेट की लिस्ट आई थी 14 मार्च को। तो यहाँ पर आप देखेंगे 14 मार्च को कितनी सारी लिस्ट आई थी, यहाँ से देख लेते हैं। देखिए 14 मार्च को ये सारी की सारी लिस्ट आई हुई थी, ठीक है, ये देख सकते हैं आप। 14 मार्च को ये सारी की सारी लिस्ट 14 मार्च 2016 को अपलोड हुई थी, जिसमें बच्चे मेडिकल के लिए क्वालिफाई हुए थे। ये भी मेल कैंडिडेट हैं जो कि बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के लिए हुए थे, ठीक है। यहाँ भी मेल कैंडिडेट हैं जो कि नक्सल के लिए हुए थे। यहाँ पर मेल कैंडिडेट हैं जो कि स्टेट वाइज जो वैकेंसी होती हैं उनके लिए क्वालिफाई हुए थे। इसमें राइटअप दिया हुआ है और इसमें उनकी लिस्ट दी हुई है, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं कि फीमेल कैंडिडेट्स हैं जो कि N I S S F के लिए हुई थी, 14 मार्च को ये नोटिस आए हुए थे सारे लेके सारे का, ठीक है। फिर फीमेल कैंडिडेट्स का जो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के लिए मेडिकल के लिए क्वालिफाई हुई थी, ठीक है। और फिर फीमेल कैंडिडेट्स वो जो नक्सल में मेडिकल के लिए क्वालिफाई हुई थी नक्सल, नक्सल डिस्ट्रिक्ट से, ठीक है। और यहाँ पर है स्टेट वाइज वैकेंसी जो कि फीमेल कैंडिडेट क्वालिफाई हुई थी मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए, डेट दी हुई है 14 मार्च 2016, ठीक है। अब आप यहाँ पर जो ये जो डेट देख रहे हैं ये लिखा हुआ है 17 मार्च 2016। अब 17 मार्च 2016 को क्या हुआ था, constable GD in CAPF NIA Assam Rifles examination 2015 list for candidates whose are OMR answer sheet was not equal due to various reason in bar code plus roll number plus ticket order. तो ये किसी और प्रॉब्लम की वजह से 17 मार्च को एक और नोटिस दिया गया था, ठीक है। इससे हम ऊपर चलते हैं। यहाँ तक आशा करता हूँ मैं समझ गए होंगे कि जो आपका मेडिकल के लिए लिस्ट आई थी वो आ गई थी आपकी सोलह चौदह मार्च 2016 तक, ठीक है।
दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे सत्रह मार्च, सत्रह मार्च, सत्रह मार्च को यहाँ पर और नोटिस है। यहाँ पर लिखा हुआ है कांस्टेबल जीडी डायरेक्ट 2015 marks of the candidate northern region only. तो यहाँ पर मार्क्स बताए हुए थे, इसके लिए एक नोटिस दिया हुआ था, ठीक है। और इसमें बताए हुए थे फिर दूसरे रीजन के N W R E R, ठीक है, एम पी आर रीजन, सारे रीजन जो थे फिर उसका भी बताया गया था सत्रह मार्च को। यहाँ पर क्लिक here करके मार्क्स देख सकते थे, ठीक है। और ये जो था ये वाला तीसरे नंबर पे जो है, इसमें बताया हुआ था सेंट्रल रीजन के जो थे उन लोगों के लिए ये वाली लिंक एक्टिवेट की गई थी, ठीक है, सत्रह मार्च को उनके मार्क्स को चेक करने के लिए, ठीक है। जो रिवाइज्ड मार्क्स आप लोगों के जैसे आए थे वैसे ही इनका ये भी था, ठीक है। अब हम यहाँ पर देखते हैं दोस्तों कि ये जो सात अप्रैल को कितने नोटिस आए हैं। सात अप्रैल को, सात अप्रैल 2016, मार्च के बाद अप्रैल आ गया, सात अप्रैल 2016 को चार नोटिस दिए थे। कौन कौन से थे ये चार नोटिस? सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है एडिशनल कैंडिडेट्स का। जो एडिशनल मेल कैंडिडेट थे वो क्वालिफाई हुए थे मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट से मेल कैंडिडेट्स, उनका दिया। फिर मेल कैंडिडेट्स का दिया जो कि नक्सल और मिलिटेंस एरिया से एरिया से क्वालिफाई हुए थे एडिशनल कैंडिडेट। फिर एडिशनल फीमेल कैंडिडेट दिया बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट के लिए और एडिशनल फीमेल कैंडिडेट दिया नक्सल डिस्ट्रिक्ट के लिए, ठीक है। ये जो क्लिक here लिखा है ये वाला, ये राइटअप दिया हुआ था और ये जो क्लिक here है यहाँ पर लिस्ट दी हुई थी, ठीक है। तो ये यहाँ तक अपन पहुँच चुके हैं सात अप्रैल 2016 तक। अब इससे ऊपर चलते हैं अपन सेकेंड फरवरी 2017। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर दिया हुआ है constable GD exam 2015 list of female candidates include in merit list. अब इसमें बोला है देखिए 2 फरवरी 2017 को इसने मेरिट लिस्ट दी थी। 7 अप्रैल 2016 के बाद यहाँ पर आप देखेंगे 2 फरवरी 2017 को constable GD 2015 list of female candidates include in merit list roll number order, यहाँ पर राइट अप था और यहाँ पर लिस्ट थी। और ये जो दूसरी थी सेकेंड फरवरी में, ये मेल कैंडिडेट्स की थी और एक फीमेल कैंडिडेट्स की थी, ठीक है। तो ये मेरिट लिस्ट आई थी। अब आप देखेंगे यहाँ पर कितने महीने का गैप था। यहाँ से आप देखेंगे अप्रैल के बाद मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है, जनवरी, फरवरी, करीब करीब 10 महीने का यहाँ पर आपको गैप देखने को मिलता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मेडिकल के बात कर रहा हूँ मैं, एडिशनल कैंडिडेट के मेडिकल के बाद, ठीक है। मेडिकल के बाद फिर रीमेडिकल भी होता है, है ना। तो वो सारी प्रोसेस होने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर डिक्लेयर कर दिया गया था सेकेंड फरवरी 2017 को फाइनल मेरिट मेल कैंडिडेट्स और फीमेल कैंडिडेट्स का। अब हम यहाँ पर आते हैं दोस्तों, मई को भी दो नोटिस दिए हैं, 26 मई 2017 और 26 मई 2017 को। यहाँ पर लिखा हुआ है constable GD Assam rifles exam 2015 revised list बोलते हैं जिसको, रिवाइज्ड लिस्ट और additional list of male candidate include in merit list roll number order. मतलब कि एडिशनल कैंडिडेट्स के लिए भी जो लिस्ट आई थी और रिवाइज्ड जो लिस्ट बोलते हैं इसको, तो इससे एक बात साबित होती है कि एडिशनल की लिस्ट अलग से आएगी, ठीक है। इसमें क्योंकि ऐसा ही बताया हुआ है, ये देख लीजिए आप। फाइनल मेरिट की लिस्ट एक आई थी दो, दो फरवरी को और फिर आई थी फरवरी, मार्च, अप्रैल, एक से डेढ़ महीने बाद फिर एडिशनल कैंडिडेट्स के लिए लिस्ट आई, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, जिसमें आपको मेल कैंडिडेट्स और फीमेल कैंडिडेट्स की लिस्ट लिस्ट दिख जाएगी। यहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो राइट अप दिखता है और यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको मेरिट लिस्ट दिखेगी, ठीक है। इसको हम दोस्तों एक और देखते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि इसको मैं एक काम करता हूँ, स्क्रॉल करता हूँ। दोस्तों हमने मई तक देख लिया था, ठीक है। अब हम देख रहे हैं कहाँ से, ये देखिए तेईस अगस्त से शुरू, तेईस अगस्त को कौन कौन से नोटिस आए थे। देखिए यहाँ पर चार नोटिस देखने को मिलते हैं तेईस अगस्त 2017 को, जिसमें लिखा हुआ है कांस्टेबल जीडी सेकेंड लिस्ट आई थी। देखिए second second revised additional list, मतलब कि दो लिस्ट दी गई थी दोस्तों एडिशनल की, और जिसको हम रिवाइज्ड लिस्ट बोलते हैं। देखिए पहली लिस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये थी 26 मई को आई थी, ठीक है, मेल फीमेल दोनों की, ये थी मेल की और नीचे वाली ये है ये फीमेल की है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तेईस अगस्त 2017 को सेकेंड रिवाइज्ड एडिशनल लिस्ट दी गई थी मेल मेल कैंडिडेट की, इंक्लूड इन मेरिट लिस्ट, ठीक है, मेल कैंडिडेट की। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है list of female candidates who are not qualified in revised result. यहाँ पर नॉट क्वालिफाइड होने की भी लिस्ट दी गई थी, ठीक है। एक तो तेईस अगस्त को दो चीज़ सामने आई, पहली तो सेकंड लिस्ट दी गई, पहली तो एक एडिशनल लिस्ट भी दी गई, उसके बाद एक और एडिशनल लिस्ट दी गई जिसको सेकंड लिस्ट कहा गया तेईस अगस्त को 2017 को। फिर तेईस अगस्त 2017 को एक और चीज़ दी गई कि वो फीमेल कैंडिडेट जो कि क्वालिफाई नहीं हुई है रिजल्ट रिवाइज्ड रिजल्ट में, वो लिस्ट दी गई, ठीक है, उनका नाम जो कि बाहर हो गई। एक और लिस्ट दी गई थी जिसमें एडिशनल फीमेल कैंडिडेट्स जो कि सेकेंड में क्वालिफाई हुई हैं मेरिट लिस्ट के लिए, ठीक है। एडिशनल सेकेंड एडिशनल जो लिस्ट थी इसमें फीमेल कैंडिडेट के लिए लिस्ट दी थी और ये थी मेल कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। और ये थी जिसमें डिस्क्वालीफाई हो गई फीमेल कैंडिडेट और ये थी मेल कैंडिडेट जिसमें कि डिस्क्वालीफाई हो गई, और ये सारी की सारी आई थी तेईस अगस्त 2017 को, ठीक है। दोस्तों यहीं तक जो है आपकी पूरी प्रोसेस चली थी, ठीक है। तेईस अगस्त 2017 तक जो है आपकी ये पूरी प्रोसेस चली थी SSC gd 2015 वाली वैकेंसी की। अब दोस्तों अब आपको इसमें एक बात तो ये साफ़ हो गई कि आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो मेल फीमेल की तो एक तो अलग आनी है, ठीक है, एडिशनल की अलग आनी है, इसमें तो ऐसे ही दिया हुआ है, ठीक है। फिर एडिशनल की सेकेंड लिस्ट भी दी हुई थी, ठीक है। डेट वाइज मैंने आपको बहुत अच्छे से समझा दिया हूँ दोस्तों। मैं SSC GD की आपको लगातार अपडेट दे रहा हूँ, हर नोटिस हर नोटिफिकेशन की hotspot study आप तक हर हेल्प पहुँचा रहा है SSC GD को लेकर, ठीक है। आप फटाफट से पहले सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें, मुझे दिखना चाहिए कि आपने वीडियो पे सपोर्ट किया है, ठीक है। तो सब्सक्राइब करें, मैं लगातार अच्छी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाने की कोशिश करता हूं SSC GD की। कुछ क्वेश्चंस हैं तो फटाफट कमेंट करके पूछ लेना, इसी वीडियो से रिलेटेड पूछना, कोई और टॉपिक में मत पूछना, ठीक है। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना, SSC GD के कैंडिडेट्स के साथ शेयर करना और वीडियो को लाइक कर देना, बस।